अमानत अलिवर्ड एच एम लिंक स्टेट दियाच एच फेल स्टेंड मतला हूस फार से जिस पर आप ये फ्रन्ट एलिविएशन इसका देख रहे हैं कार्नर हाउस है साथ ही आपको इसकी बैक साइड पे यह स्टीट आप देख रहे हैं इधर से भी मैं आपको इसका विज़ प्लांट इशन यहां पर की हुई है साइड़ों से भी आप देख सकते हैं गेट इसका मैटल का बना हुआ है खुब्सूर्ट डेजाइन बना हुआ है और यह फ्लांट एलिवेशन अगर हम गर में इंटर होते हैं तो यह जो आप दोस्तों को इसका कार पोर्च मिल रहा है यह इसकी स्पेस अगर देखते हैं तो तीन गाड़ियां यहां पर सानी सकड़ी कर सकते हैं और साइड से यह आप दोस्तों गैलेरी नज़र आ रही है इसकी बैक साइड पर इसी तर यह आप दोसिस का में गेट देख रहे हैं में गेट से जुन ही हम इंटर होते हैं तो आपको लेफ्ट साइड पर यह किछने मिलता है और right side पर ड्राइंग रूम ड्राइंग रूम के अगर हम बात करते हैं तो आप यह देख सकते हैं आपको एंडो इधर मिल रही है और दो विडो यहां में मिल जाती है तीन विडो यहां पर लगाई गई है ड्राइंग रूम में और ये इसका डूर है जो सेपरेट दिया गया है अगर दूर के हम बात करते हैं ये वाले जो डूर है इसमें गलास और वुड का काम किया गया है इसके बेड्रूम में आपको ले चलता हूं ये इसका बेड्रूम देख सकते हैं ये समने जो ही इंट्रों होते हैं विड़ो दी गई है और ये खुबसुर देजार बना हुआ है लिए आप सका दोर देख सकते हैं और आपको इसका भी वाश्रूम वुजिट करवादेता हूं कौर्णर होस है डबल गेटियां पर लगाया है यहां इसका वाश्रूम अगर शावर एरिया की बात करते हैं तो इसका शावर एरिया सेपरेट दिया गया है और सामने आप देख सकते हैं फुल हाइटन बली में यहांसे बाहर निकलते हैं स्का की तरफ चलते हैं यह सका सेकेंड बैट रूम में इंटर होगे यह वाल पे देंख सकते हैं खुबसुर्त वाल पेपर लगा हुए और यह यहां पर ऋडी गई है यह दोर सामने है और यह इसकी सीलिंग आप चेक कर सकते हैं जो ही इसके वाश्रूम में इंटर होते हैं तो राइट साइड पर आप देख सकते हैं फुल हाइटेड कबर्ड आपको मिल जाती है वाश्रूम में इंटर होते हैं सामने कमोड शावर एरिया विंडो एक्जास्ट फैन वैंटी चे अब भी मैं आपको ले चलते हैं इसके किचन वारी साइड पर यह किचन आप चेक कर सकते हैं जो ही हम इंटर होते हैं तो साथ ही गर में यह किचन दिया गया है और इस किचन का यह एक यहां से डोर दिया गया है किवन आप इसकी चेक कर सकते हैं बरनर यहां पर इंस्टाल ह और नीचे खूबसुर्त बनी हुई है के बन यह सामने सिंग के उपर विंडो दी गई है और यह एक साइड पर यह के बन बनी हुई है और इससे हम बाइर निकलते हैं तो यहां पर हम आज आते हैं इसके टीवी लाउंज में यह आप देख सकते हैं यहां पर सामने खूबसूरत दो फैन लगे हुए हैं और फानूस इंस्टाल है स्क्योर्टी कैमराज यहां पर लगे हुए हैं और यह सामने आपको मिडिया वाल मिल जाती है और यहां पर आपको एक बड़ी विंडो मिलती है यह एरिया जो यह अब गेट देख रहे हैं यह वाला गेट बाहर जा रहा है कार्णर बारी साइड पर यह सामने विंडो दी गई है और अब हम जा रहे हैं फर्स्ट फ्लॉर पर इस इंटर होते हैं आपको यह दो यहां प फर्स्ट फ्लॉर पर फिर्स्ट फ्लॉर पर जोई हम इंटर होते हैं यह आप इसका टीवी लोग देसकते हैं पहले मैं आपको ले चलता हूं इसके बैड डूरूम की तरफ ये इसका बैडरूम आ गया बैडरूम सेम अगर हम बात करते हैं तो इसी तरह नीचे भी इंटर होते ही आपको ये सामने विंडो मिल जाती है और वाल पे ये खुबसुत वाल पे उपर लगा हुआ है और सामने इसका डोर ऊपर सीलिंग अभी मैं आपको इसका वाश्रूम चक्रवा देता हूं ये वाश्रूम वाश्रूम इंटरू होते ही हमें ये सामने आउंटी और गलास ये इसका कमोड़ा आगया शाबर एरिया स्पेस की अगर बात करते हैं तो कादी स्पेस है यहां पर ये विंडो दी गई है और यहां से अगर हम देखते हैं फुल हाइटेड कबर्स बनी हुए है साथ वाश्रूम में तो इस बैड रूम से बाएर निकलते हैं इसके सेकंड बैड रूम में आपको ले चलता हूं यहां पर इंटरो उजलते हैं यह सामने खूबसूरत आप दे हैं और साथ ही आप देख सकते हैं दो और इसके वाश्रूम में मैं आपको ले चलता हूं यह आप देख सकते हैं फुल हाइटेड कबर्स बनी हुए है राइट और समरी लेफ्ट साइड पर हम इंटरो होते हैं तो हमें कमाउट सामने इंग्जास्ट फैन विंडो और शाव भाइन भी है और अच्छा वर्कूव है तो यहां से बाएर निकलते हैं आपको इसका इस साइड पर माँ जाते हैं किचन और यहां पर हम आपते हैं जिसकर द्रेंग जाएं लों यह चेक कर सकते हैं एक साइड पर यह बंड दी गई हैं से इसी तरह नीचे भी तीन बंड़ दीग गी है, डिजाइन इसका एक जैसा है, तो यहां पर आपको फुल हाइट इप कबर्ज मिल जाती है, साथ ही है, इसका डोरा आगया, और यह इसका वाश्रूम, अगर हम वाश्रूम की बात करते हैं, तो यहां पर वाश्रूम की स्पेस ज्याद है, यह सामने को मोड आगय फुल शावर एरिया, विंडोर, यह वैंटी आप चेक कर सकते हैं, यहां पर काफी स्पेस, ज्यादा स्पेस इस वाश्रूम को दी गई आए, आप देख सकते हैं, उपर फूश्रूम तो गलास लगा हुआ है, इस वेडरूम से हम बाहर निकलते हैं, तो सामने आपको मिल ज तो यहां पर थोड़ा डिजाइन में थोड़ी चेंजिंग की गई है, नीचे जो डिजाइन है वो और था, यहां पर और किया गया, यह आप देख सकते हैं, उपर और नीचे की केबन, सामने आपको सिंग के ओपर विंडो दी गई है, जास्ट फैन, और उपर और, यह उप अगया टीवी लाउंज के आप देख सकते हैं, खूबसुरत सेम इसी तरह नीचे भी डिजाइन है, यह आपको विंडो यहां में मिल जाती है, और विंडो के सामने आपको यह मिडिया वाल, मिडिया वाल वाल पे जो ए, वाल पे जो आपकर का काम भी किया गया है, कार्णर अगर आपको डिस्किप्रिचर में मेरे मेरा नबर मिल जाएगा, थैंक यू, अलाफिद।